ये गाईज विल्कम टू माई चानल गाईज आज की क्लास में हम इन्वारमेंटल इस्टडीज यानि एवियस परियावरण अध्ययन की 30 कोश्चन्स डिसकस करेंगे जो कि सभी टीचिंग एजाम के लिए बहुत जादा इंपॉर्टेंट है तो देखते हैं को कौन-कौन से इ पौधे हरे होते हैं ये सारे कुश्चन्स आपकी यूपी टेट में पूछे गए हैं तो यहां के पास ऑप्शन है एंधोसाइन, कैरिटी नायड, लाइकोपीन या क्लोरोफिल तो आपको राइट ऑप्शन कमेंड करके बताना है कि यहां राइट ऑप्शन कौन सा हो जाए कि जो क्लोरोफिल होता है उसकी उपस्थिदी के कारण पौधे क्या होते हैं हरे होते हैं तो डी ऑप्शन एकदम क्या रिक है ने इस कुश्चन देखते हैं इसे पूछन है कि मानवी गतिवीदियो जो प्रत्वी पर जलवाई उपरवेट्वन के लिए जिम्मेदार हैं व यहां आपका D option करेक्ट है ने इसकुशन देखते हैं यहां पूछन देखते हैं यूफार बी एसी फैमली की कौन सी फसल भायो डीजल उत्पन करने के लिए जानी जाती है यहां आपको राइट ऑप्शन बताना है कि राइट ऑपशन क्या हो जाएगा यहां आपका D option करेक है वो यूफार बीएसी फैमली की एक फसल है जो बायर बायो डीजल उत्पन करने के लिए क्या जानी जाती है तो यहां आपका भी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ने इसको पूछ रहा है जड़ी बूठियों की नानी भारत की सबसे पवित्र जड़ी बूठी है इस ऑसधिय पौधेव का हिंदु धर्म में महत्तु है और इसका वानस्पतिक नाम जो है वो है ओसिसम सैंक्टम तो इसको साम मानने ताह लोग किस नाम से जानते हैं आप्शन आपकी पास अजवायन के फूल तुलसी रोजमेरी या धनिया तो यहां आपका राइट ऑप्शन क्या हो ज जाता है और इसका जो वानस्पतिक नाम है साइंटिफिक नेम है वो है ओसिसम सैंक्टम यहां आपका भी ऑप्शन करेक्ट है इस कुछन पूछ रहा है कि पीने के लिए सुरिच्छित पानी को क्या कहते है यानि जो पीने के लिए पीन योग जो सुरच्छित पानी होता है तो यहां B option correct है फिर आपसे पूछ रहा है कि वर्स 1984 की जो भुपाल गैस तरासदी हुई थी वो इन में से किस गैस के रिसाव के कारण हुई थी हमें पता है कि जो भुपाल गैस तरासदी हुई थी 1984 में वो गैस के रिसाव के कारण हुई थी option आपके पास methan,東西 isosyanate, nitrous oxide यwynh carbon monoxide तो right उप्षिन बताइए, इसका right option क्या हो जाएगा B option correct हो जाएगा, जो methyl isosyanate है बhopal gas गैस Maria dollars जो हुई तही 1984 में methyl isosyanate gas के ah object कारण हुई थी पिर हाभ two option correct है फिर आपसे पूछ रही कि विस्व परियावरण दिवस कम मनाया जाता है यानि वर्ड इन्वारिमेंटल डे किस दिन मनाया जाता है पांच जून को, दो दिसंबर को, सोला सितंबर को या ग्यारा जुलाई को तो राइट ऑप्षण बताए इसका राइट ऑप्षण क्या हो जाएगा तो यहां जो आपका यह औप्षण हो और जायगा जो विस्व परियावरण दिवस है वो पांच जून को मनाया जाता है तो यह औप्षण आपका एकदम करेक्ट है इस कुष्ण देखते है आथन थे वो एक क्रसिव एक ज्यानिक थे तो C option करेक्ट है फिर आपसे पूछ रहा है कि Wildlife Institute of India जिसे WII कहा जाता है कहां इस्तित है अहमदाबाद में नई दिल्ली में कोयमबटूर में या देहरादूर में तो सकति है तो यहां मुझे कहाता है यहां यहां की प्रकास आंशलेШन के दारान हरे पोगे निममन में से किसे सोख लेते हैं कारबन डीयाख साइड को हीलियां को लाझे नाइटरोजन को या ऑकसीजन को तो रखन करके बताएं यहां जो आपका right option हो जाएगा वो option number A हो जाएगा जो photosynthesis की क्रिया होती है प्रकास insulation तब हरे पौधे carbon dioxide पूग करते हैं सोख लेते हैं तो यह option एकदम correct है इस question देखते हैं इस question पूछ रहा है कि अपसिस्ट पादों को खाने वाले जीवों को क्या कहा जाता है साक भच्ची, म्रतक भच्ची, मांस भच्ची यारसायन भच्ची तो right option बताईए इसका right option क्या है यहां आपका B option correct हो जाएगा जो आपसिस्ट पादों को खाने वाले जीवों होते हैं उन्हें हम कहते हैं म्रतक भच्ची यहां आपका B option एकदम correct है फिर आपसे पूछ रहेगी तप्त भौम जल से किस प्रकार की उर्जा प्राप्त होती है भूत आपी उर्जा, जल विद्धोत उर्जा, सौर उर्जा यह नाभी की उर्जा तो right option बताईए इसका right option क्या हो जाएगा यह option आपका correct हो जाएगी तप्त भौम जल होता है उसमें से भूत आपी उर्जा हमें प्राप्त होती है तो यह option आपका एकदम correct है इस question देखते हैं इसे पूछ रहे कि सोला घास इस्थल कहां पाय जाते हैं हिमाले में, पश्चमी घाट में, पूर्वी घाट में या विंद्याचल में तो यहां right option कौन सा हो जाएगा आपका यहां जो आपका B option वो correct हो जाएगी कि जो सोला घास इस्थल है वो आपके पश्चमी घाट में पाय जाते हैं इस question देखते हैं पूछ रहा है कि भारत में पेलिकन पच्छी कहां प्रजिनन करते हैं कोक कारे बेलूर में, नेला पट्टू में, कुन्थन कुलम में या यह सभी, यानि यह सभी option साही हो जाएगे तो यहां आपका D option correct हो जाएगा जो पेलिकन पच्छी होते हैं कैडमियम, आर्सेनिक, पारा या यह सभी तो यहां right option आपको बताने कौन से सही हो जाएगा C option सही हो जाएगा यानि जो मीना माता रोग होता है अगर आप ऐसी मचली खा लेते हैं जिसमें पारा अधिक मात्रा में पाया जाता है या इन में से कोई भी नहीं यहां जो आपका right option हो जाएगा वो C option हो जाएगा जो जो लेयर का अधिक्तम हास हुआ है यानि अधिक्तम जो छती हुई है वो दच्छडी दुरोपर हुई है तो यहां C option एक्दम correct है यह option correct हो जाएगा कि जो हीरा लाल जो इकानिया थे वो भारत के प्रमुख मुख्य नयादीज थे यहां A option एक्दम correct है इस question देखते हैं उसे पूछ रहा है कि red data book किस से related है विलुप्ट के करीब जीव के नदियों के प्रदूसर से related है घटता गुगर्ब जल इसतर से related है यह अवाई उस प्रदूसर से related है तो right option देखता है इसमें क्या सही हो जाएगा A option सही हो जाएगा कि जो red data book है वो किस से related है विलुप्ट के करीब जीव यानि जो जीव विलुप्ट होने वाले है उन से related है यह option correct हो जाएगा फिर आपसे पूछ रहा है कि कौन वर्तमान रास्टी महिला आयोग की अधच्छ है मालिनी भटाचार, गिरिजावयास, रेखा शर्मा या यासमीन अबराड तो यह आपका 2019 का question पेपर है तो इस question के बिहाब पे आपका कौन सा सही हो जाएगा C option सही हो जाएगा 2019 में जो रास्टी महिला आयोग की अधच्छ इती हो कौन थी रेखा सर्मा थी तो यहां C option correct है इस question के बिहाब पे इस question देखते हैं तो पुछ रहे है कि लोगसभा और राजसभा की सन्यूप्त बैठग किसके दारा आउथ होती है यानि लोगसभा और राजसभा की जो सन्यूप्त बैठग बुलाई जाती हो किसके दारा बुलाई जाती है संसत की दारा, राजच्छ पती की दारा, लोगसभा की अध्यच्छ दारा या राजसभा की सभापती दारा तो right option बताईए यहाँ आपका B option सही हो जाएगा कि लोगसभा और राजसभा की जो संयूक्त बैठक होती है वो रास्टपती द्वारा आहूत की जाती है तो यह B option इंदम करेक्ट है इस question देखते हैं इसे पूछना की सन्विधान की किस भाग में पंचायती राजविवस्ता संबंधी प्रावधान दिये गये हैं अनुच्छे थर्ड में सन्विधान भाग 4 में भाग 6 में यह आपका कौन सा हो जाएगा यह आपका 4 हो जाएगा जाएगा यह 9 हो जाएगा यह आपका 4 हो जाएगा यानि तीसरे में नवे में छटे में यह चोथे में यहां राइट आप्शन कौन सा हो जाएगा यहां आपका B option सही हो जाएगा कि जो सन्विधान का नववा भाग है उसमें पंचायती राजविवस्ता संबंधी प्राव यहां राइट आप्शन आपका कौन से सही हो जाएगा C option सही हो जाएगा कि जो 74 सन्विधान संसोधन था उसमें सहरी स्थानी सुसासन से रिलेटेट था यानि 74 सन्विधान से सहरी स्थानी सुसासन से तो C option एकदम करेक्ट है इस question देखते हैं इसमें पूछ रहा है कि किस gas को आप बर्षा के पानी में घुलने में पूना पानी हो जाता है यानि कौन से रहा है ज़ो जाती है तो वर्षा के पानी में घुल जाता है तो अप्शन के पास Carơ दừa éakक्सऑड, हैड्रोजन ऑ्रराइकसड, नािट्रोजन मोनो खमाइड, सुलपर दाइकसड तो यहां कौ वर्षा का पाली आता है, जो नीचे बूंदे आती हैं, क्या हो जाती है, एसेडिक हो जाती है, अमली हो जाती है, तिया, D option एक दम करेक्ट है, इस question देखते हैं, इस question पूछ रहे हैं, कि भारती सन्विधान में, जो डिदिका सासल विचार कहां से लिया गया है, सुटजर लेंड से, अमेरिका से, इंगलेंड से या आयरलेंड से, तो राइट ऑप्षिन बताईए, हसका राइट ऑप्षिन क्या हो जाएगा, C option तुँछ ज़ाएगा, ग्रह मंत्रा ले भारत का निर्वाचन आयोग राष्ट प्रति या लोगसभा सचिवाले तो right option क्या हो जाएगा भारत का निर्वाचन आयोग जिब लोगसभा की चुनाओ होते हैं यानि लोगसभा की चुनाओ है तो जो अधि सोचना जारी की जाती है वो भारत का option हो जाएगा वो हो जाएगा प्रश्निकाल यानि जो लोग सभा की कारिवाही की प्रथम घंटे को कहा जाता है वो प्रश्निकाल कहा जाता है तो D option इक तम करिक है वर्शा जल संग्रहन क्या है पानी का वित्रन प्रियुक्त जल का संग्रा और भंडारन वर्शा जल का जमाओ और भंडारन या इनमें से कोई नहीं तो right option क्या हो जाएगा C option सही हो जाएगा कि वर्शा जल संग्रहन यानि वर्शा जल का जमाओ और भंडारन तो यहां अगिर नेशनल पार्क में तो right option बताईए इसका right option क्या हो जाएगा C option correct हो जाएगी कि जो भारती इंगेंडा सरच्छित हैं वो काजी रंगा नेशनल पार्क में सरच्छित हैं C option एकदम correct है फिर आप से पूछ रहा है कि कौन सा क्रम पारिस्थितिक तंत्र में उर्जव प्रवाह के संबंद में सही है यानि जो आपके पारिस्थितिक तंत्र होती है उसमें कौन से ये उर्ज़ प्रवा की संबंद से रिलेटेड है उत्पादक, उभोकता, अब घटक या उत्पादक, अब घटक, उभोकता फिर आपसे कह रहा है कि अब घटक, उत्भोकता, उत्पादक या उभोकता, उत्पादक, अब घटक तो राइट उप्शन आपको बताना है कि इसमें तर राइट उप्शन क्या हो जाएगा तो यहां जो आपका एउप्शन और करेक्ट हो जाएगा कि पहला आपको क्या आते हैं प्रोडिउशर आते हैं फिर आपके कंज्यूमर आते हैं फिर उसके बाद क्या आते हैं आप घटक यानि जो डिजॉल्व करते हैं प्रोडियूसर यानि आपके घास पूस आ गया है फिर उसके बाद जो क्या करते हैं कंज्यूम करते हैं कंज्यूमर वह आपके जैसे आ गए की गाये भैस जानवर आ गए आपके मन उससे आ गया फिर आप घटक यानि जो माइक्रो ऑर्गिनिजम होते हैं क्या करते हैं जो बचा हुआ बचिता है उसको क्या करते हैं फिर से चेंज कर देते हैं यानि इनर्जिटिक फॉर्म में चेंज कर देते हैं तो यहां आपका पहला सही हो जाएगा इस कुश्ण कर निस कुश्ण देखते ह इस कुछ रहा है कि कौन सी ग्रीन हाउस गैस वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में रहती है कारबन डाय अकसाइड प्रोपेन एथेन यह मेथेन तो यहां राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा ए ऑप्शन जो कारबन डाय अकसाइड है यह कौन सी गैस है ग्रीन हाउस गैस है और ये वातावरण में इन सब में सबसे अधिक मात्रा में उपस्तित रहती है तो इस वीडियो में हमने टोटल 30 questions डिसकस कर लिए है environmental studies related ये सब ही आपके teaching exam के लिए बहुत important है और ये 2019 का question paper के सब ही question मैंने आपको बताए है जो कि 2019 के UPTED के question paper में आये हुए थे तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like कर दीजे चैनल subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लिजे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद thank you